RIM Defence Academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से RIM Defence Academy ऐप। नमस्कार, मैं Ranveer Chaudhary, retired assistant commandant CRPF, Rim classes के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज अपन बात करेंगे राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर के बारे में। जो बच्चे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम का इंतजार कर रहे हैं, उनके लिए कुछ छोटी-छोटी चीज़ों में अपन डिस्कस करेंगे। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा, वो है आपका जो कंफ्यूजन है कि या एग्जाम होगा, आगे पोस्टपोन होगा या क्या हो सकता है, तो उस पर भी अपन बात करेंगे। साथ ही कुछ छोटी-छोटी चीज़ें जो एग्जाम से कुछ दिन पहले हमें ध्यान रखने वाली है, किस तरह से हमें एग्जाम के आखिरी दिनों में तैयारी करनी चाहिए, उन चीज़ों पे भी अपन बातचीत करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। साथ ही जो बच्चे नियमित रूप से मेरे स्टूडेंट हैं वो वीडियो को लाइक करिए और उसके बाद में दोस्तों पूरा देखना है। हो सकता है कि ये कुछ मिनट आपका जिंदगी बदल सकती हैं और सफल होने वाले बच्चों में और असफल होने वाले बच्चों में सिर्फ डायरेक्शन का अंतर होता है, सिर्फ मोटिवेशन का अंतर होता है। इसके अलावा मेहनत सब करते हैं। ऐसा नहीं है कि जो फेल होता है वो मेहनत नहीं करता है, वो भी मेहनत करता है, जो पास होता है वो भी मेहनत करता है, बट उसमें से जो सही दिशा में मेहनत करता है वो अपनी मंजिल को पाता है। और दोस्तों, कठिन परिश्रम का कोई विकल्प नहीं है। आपकी की हुई मेहनत आपको कभी भी निराश नहीं करेगी। और एग्जाम की दो स्थिति है। एक स्थिति ये होती है कि क्या चल रहा है अभी, तो क्या चल रहा है, आरपीएससी की तरफ से अभी कोई सूचना ऐसी नहीं है कि exam postponed होगा या फिर इसी समय पर होगा, इसके लिए कोई न्यूज नहीं है। पिछले कुछ दिनों पहले एक दिन अजमेर का जो लोकल न्यूज़पेपर है उसमें एक न्यूज आई थी कि आरपीएससी अपनी तैयारी लगातार कर रहा है, एग्जाम कराने के लिए पूरी तैयारी कराई जा रही है, बस उसके बाद में और कोई सूचना नहीं है किसी प्रकार की। जब एडमिट कार्ड आएंगे उसी समय पता चलेगा कि एग्जाम आपका इसी दिन होगा या पोस्टपोन्ड होगा। जो आप मांग कर रहे हैं, मांग काफी लोग कर रहे हैं, न्यूज़पेपर में भी आ रहा है, यूट्यूब पर भी आपको कई वीडियो मिल जाएंगे, मांग कर रहे हैं। अब वो मांग उनकी वाजिब है या वाजिब नहीं है, ये इस दिन आपको होना चाहिए नहीं होना चाहिए, इसमें मेरे कोई विचार नहीं है, मैं कुछ भी नहीं कह सकता, क्योंकि हमारे लिए तो सारी चीजें बराबर हैं। अगर मैं ये कहता हूं कि इस डेट को एग्जाम नहीं होनी चाहिए, आगे होनी चाहिए, तो वो स्थिति में कुछ बच्चों को दिक्कत होगी जिनकी अच्छी तैयारी है, जो पहले से तैयार है। और अगर मैं कहता हूं कि नहीं इसी डेट को होनी चाहिए, तो जिन बच्चों की तैयारी अच्छी नहीं हो पाई उनको निराशा होगी। तो हमारे लिए सारे बच्चे बराबर हैं। इस परिवार में जितने बच्चे हैं सारे बच्चे मेरे लिए एक जैसे हैं। होता है नहीं होता है वो अलग बात है। और आपके लिए मैं ये कहूंगा कि चाहे आपकी कैसी भी तैयारी है उसको अब और बेहतर बनाइए और अच्छी तैयारी करिए। और इस चीज के लिए कोई रोल नहीं है अपने आप को परेशान करने की, अपने आप को दुखी होने की जरूरत नहीं है। जो भी होता है वो गवर्नमेंट अपने डिसीजन लेती है, उसमें किसी का कोई वश नहीं है, न मेरा वश है न आपका वश है। हमें एग्जाम होगी तो देना है, नहीं होगी तो और टाइम मिलेगा। दोनों स्थिति में हमें नॉर्मल रहना है और जितनी तैयारी हो गई उसको और अच्छा बनाना है। अब अपन बात करते हैं दोस्तों तैयारी पर और अपने ऊपर विश्वास कैसे रखना है।
अब इस स्थिति में जैसे जैसे हम एग्जाम के नजदीक जाते हैं वैसे वैसे हमें अंदर से एक डर सा लगता है कि पता नहीं कैसा पेपर आएगा, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं क्या मेरा रिजल्ट रहने वाला है। तो ये हर बच्चे के साथ ऐसा होता है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। जो टॉप करने वाला है ना, जो टॉपर है, उससे भी अगर आपकी बात हो जाए, अगर वो भी आपको बाद में मिलेगा तो वो भी यही कहेगा कि मुझे भी इतना ही डर लगता है। तो आप इन बिल्कुल भी इस चीज से डरना नहीं है। एग्जाम के जैसे जैसे नजदीक पहुंचते हैं वैसे वैसे एक डर होना स्वाभाविक है, और जिसकी जितनी तैयारी अच्छी होती है उसको उतना ज्यादा डर लगता है। तो अगर आपको भी ज्यादा डर लग रहा है तो कोई बात, आपकी तैयारी अच्छी है, बहुत अच्छी तैयारी है। क्योंकि दोस्तों भाग्य कोई लिखा हुआ दस्तावेज नहीं है, इसे तो रोज रोज मेहनत करके लिखना पड़ता है। तो आप भी जो तैयारी आपने अभी तक कर ली है उसके ऊपर पूरा यकीन रखिए कि आपकी तैयारी अच्छी है और इसीलिए आपको डर लग रहा है। अब आखिरी समय में क्या होता है कि हम कई बार ये बहुत बड़ी गलती कुछ बच्चे कर देते हैं कि नई नई चीजें पढ़ते रहते हैं। नई कोई किताब सामने आ गई तो उसको लेके बैठ गए, नया कोई चैनल मिल गया, कोई क्लास मिल गई तो उसको पढ़ने लग गए। तो इन चीजों से अब बचना है। अब आप सबसे पहले अपना पूरा जितनी मेहनत आपने अब तक की है, जितने मंथ की आपकी तैयारी अब तक हो गई, उसको अब पूरी को रिवाइज करिए। और जैसे जैसे आप रिवीजन करेंगे ना, वैसे वैसे आप में कॉन्फिडेंस अपने आप आता जाएगा। जो आपका डर है वो खत्म होने लगेगा अपने आप ही। और अगर मेरी क्लास आप नियमित रूप से देख रहे हो उसको तो डरने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि मैं लगातार आपके साथ छह महीने से तैयारी करवा रहा हूं। हर चीज मैंने बताई आपको, प्लानिंग के लिए भी बताया है कि आपको दो महीने पहले क्या प्लानिंग करनी थी, एक महीने पहले क्या प्लानिंग करनी थी, अब पंद्रह दिन बचे हैं तो अब आपको कैसे प्लानिंग करनी है। ये सारी चीजें लगातार अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हो तो आपको तो बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। तो इसको रिवीजन वाले पार्ट को आपको विशेष ध्यान देना है। दिन में जो आपके पास टाइम होता है उसमें मैक्सिमम टाइम आप रिवीजन पे लगाइए और कुछ टाइम नई चीजें पढ़िए। अगर आपके पास ज्यादा टाइम बचता है, अगर आपको लगता है कि आपका रिवीजन कंप्लीट हो गया, जितनी चीजें आपकी अब तक हो चुकी हैं वो आपकी सारी तैयार हैं, फिर आप नई चीजें पढ़ सकते हो। अगर आप ये सोचते हो कि रिवीजन तो मैं लास्ट वाले दिन कर या एक दिन पहले मैं पूरा रिवाइज कर लूंगा, तो ऐसा दोस्तों संभव नहीं है। बहुत लंबा सिलेबस है और जब तक आप रिवाइज नहीं करके जाओगे तब तक जो पहले पढ़ी हुई मेहनत है वो भी बेकार चली जाएगी, बाद में पछताने के अलावा कुछ नहीं है। तो इस चीज का विशेष ध्यान रखिए। रिवीजन आप अपने आप से भी कर सकते हैं और दूसरे की सकते हैं। पिछला वीडियो अगर आपने देखा हो तो उसमें भी मैंने बताया था कि आप ग्रुप्स में भी लास्ट में डिस्कशन कर सकते हैं, ग्रुप में स्टडी कर सकते हैं, जिससे रिवीजन जल्दी होगा। तो वो भी आप जिसने अब तक वो वीडियो मेरे पहले वाले नहीं देखे हैं तो वो जरूर देख लें, उससे आपको मदद मिलती है। और पूरे दिन लगातार पढ़ाई करने की बजाय कुछ देर जो आपका टाइम होता है जिसमें आपको आराम करने की जरूरत है, उसमें आप वीडियोस देख सकते हो, पुरानी क्लासेस दे सक, देख सकते हो, तो उससे आपको कुछ हेल्प मिलेगी, काफी हेल्प मिलती है उसके अंदर। अब इसके बाद में देखते हैं दोस्तों, प्रतिदिन एक टेस्ट पेपर जरूर हल करना है।
ये चीज विशेष है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक पेपर आपके दो पेपर होने वाले हैं, एक पेपर हिंदी का होगा 100 क्वेश्चन का और 100 क्वेश्चन का पेपर सेकंड होगा। दोनों पेपर में अलग-अलग पास होना जरूरी है। तो आप एक पेपर रोज प्रैक्टिस सेट से जरूर हल करिए। प्ले स्टोर पे जाके आपने अगर एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखा है तो उस पे हमने पूरे पूरे 100-100 क्वेश्चन के प्रैक्टिस सेट भी डाले हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं है। आपने अब तक भी अगर एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और वहां से आप प्रैक्टिस सेट जो है, जो मॉक टेस्ट है वो दे सकते हो और बिल्कुल फ्री रखे हैं मैंने, किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं है। चार्ज सिर्फ उन्हीं बच्चों के लिए है जो पूरा कोर्स परचेज करते हैं, बाकी बच्चों के लिए बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट रखे हैं। तो वो पेपर आप जरूर दें जिससे कि आपको पता चले कि मेरी कैसी तैयारी है। और उसके बाद में और उसमें एनालिसिस भी करना है, अपने आप पे आपको थोड़ा सा टाइम भी देना है कि मेरे कौन से पार्ट से क्वेश्चन ज्यादा गलत हो रहे हैं। और साथ में दोस्तों एक और प्रॉब्लम उसमें आती है, मैं पहले ही आपको बता दूं, आप जब वो करेंगे, आप जब वो मॉडल पेपर हल करेंगे और उसके बाद में जो आपका स्कोर आएगा वो उसके बारे में आपको डरने की जरूरत नहीं है। बहुत से बच्चों के साथ ऐसा होता है कि जो मॉडल पेपर में जो क्वेश्चन है उससे कम स्कोर कर पाते हैं। जब आपका रियल एग्जाम होगा तो वो मॉडल पेपर से हमेशा सरल होता है, ये बता रहा हूं पहले। बाद में जब आप एग्जाम दोगे तब तो फील करोगे ये चीज कि मॉडल पेपर में जो आप स्कोर अभी कर रहे हो उससे ज्यादा स्कोर जाएगा आपका फाइनल जब एग्जाम होगा, क्योंकि मॉडल पेपर में जो क्वेश्चन जो लिए जाते हैं वो उसमें टफ क्वेश्चन काफी होते हैं। जिन बच्चों का स्कोर अगर मॉडल पेपर में ज्यादा अच्छा नहीं आ रहा है तो उनको डरने की जरूरत नहीं है, बस आपको लगे रहना है लगातार, क्योंकि मॉडल पेपर हल करने से आप उस टॉपिक से जुड़े रहेंगे, आप पूरा सिलेबस आपके दिमाग में ताजा रहेगा, कोई भी चीज आपकी छूटेगी नहीं। तो इसलिए मॉडल पेपर आपको हल करना है, बाकी उससे उसके स्कोर से आपको डरने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। इसके बाद देखते हैं चौथा पॉइंट है आपका कि पूरी नींद ले और संतुलित डाइट ले। ये चीज दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कई बार हम लापरवाही करते हैं एग्जाम के दिनों में, जैसे जैसे एग्जाम के नजदीक जाते हैं वैसे वैसे हम नींद कम कर देते हैं, पढ़ने के प्रति टेंशन ले लेते हैं, चिंता हो जाती है, उसकी वजह से नींद नहीं आती है। तो वो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आपको कॉन्फिडेंस रहेगा अपनी तैयारी पे, जब आप अपने आप को शांत रख पाएंगे, सुबह सुबह आप थोड़ी देर के लिए योगा कर सकते हैं, एक्सरसाइज कुछ कर सकते हैं, प्राणायाम कर सकते हैं, जिससे कि आपका मन शांत रहे, दिमाग स्थिर रहे। और नई चीजें अगर हम कम पढ़ेंगे तो वैसे भी दिमाग पर वजन कम रहेगा। तो इससे क्या होगा कि आपको नींद पूरी आएगी। और वो जो टाइम जो हमारा नींद का है, जो आदर्श टाइम होता है नींद का कि इतनी घंटे नींद तो स्टूडेंट को लेनी लेनी चाहिए, वो आपको जरूर लेनी है। उसमें अगर कटौती करोगे तो फिर दिमाग काम नहीं करेगा, उसमें फिर दिक्कत ही होगी। ऐसा नहीं कि जो रात और दिन पढ़ते हैं सिर्फ पास होते हैं, नियमित रूप से आपको सोना भी है, नींद भी लेना है।
इसके बाद में डाइट का भी ध्यान रखिए। डाइट में ज्यादातर क्या है कि एग्जाम के दिनों में वो चीजें लेनी चाहिए जो आसानी से पच सकती हैं, बाहर की चीजें नहीं खानी चाहिए। कई बार हम बाहर की चीजें खा लेते हैं, उसकी वजह से वो संतुलित डाइट में नहीं आता है, उसकी वजह से तबीयत भी खराब हो सकती है। साथ में अभी जो मौसम जो चल रहा है ये वायरल फीवर का चल रहा है, एकदम से मौसम बदल रहा है, गर्मी से सर्दी आती है, कई बार तेज गर्मी होती है, तेज ठंड हो जाती है, बारिश हो सकती है, मच्छर भी है इस टाइम पर। तो इस तरह से ये जो वातावरण जो अभी चल रहा है ना, इससे भी अपने आप को बचा के रखना है। अगर इस टाइम अगर बीमार हुए तो हम काफी पीछे चले जाएंगे। जो हम इतने दिन से मेहनत कर रहे हैं, अब जो टाइम है आपका, अब एक एक दिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले वाले दिन इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे, पहले वाले दिन में कुछ भी हो सकता है, बट अब जो टाइम चल रहा है एग्जाम से पहले वाला, ये एक एक दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें अपने आप को स्वस्थ रखना है, सेहत का ध्यान रखना है, संतुलित डाइट लेनी है और पूरी नींद लेनी है। इस बैच में हम एक नया कीर्तिमान बनाने वाले हैं, एक नया रिकॉर्ड बनाने वाले हैं सिलेक्शंस का। बहुत ही जल्दी हम फिजिकल के लिए फिर मिलने वाले हैं। बहुत जल्दी आपकी फिजिकल तैयारी जिस दिन रिटन एग्जाम कंप्लीट होगा उसके अगले ही दिन से हम शुरू करा देंगे और इंटरव्यू भी आपको हम यही तैयारी पूरी कराने वाले हैं, कंप्लीट कराने वाले हैं। बिल्कुल अपनी तैयारी को जिस तरह से लगे हुए उसी तरह से लगे रहिए और अपने ऊपर पूरा विश्वास रखिए। और दोस्तों, हर सपने को अपनी सांसों में रखो, हर मंजिल को अपनी बाहों में रखो, हर जीत आपकी होगी, बस अपने लक्ष्य को अपनी निगाहों में रखो। तो लक्ष्य से भटकना नहीं है, पूरा कंसंट्रेट करके तैयारी करते रहना है। इन बच्चों को फिजिकल तैयारी करने के लिए हॉस्टल फैसिलिटी चाहिएगी, उनके लिए गर्ल्स एंड बॉयज दोनों के लिए हॉस्टल फैसिलिटी है। और अभी 1 सितंबर से क्लासें भी शुरू हो रही हैं, ऑफलाइन क्लासें भी। जिन जो नए बच्चे हैं जिनको सब इंस्पेक्टर का कॉलेज के साथ प्लानिंग करनी है, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में है, वो बच्चे जयपुर में आके हमारे साथ नए बैच के लिए भी तैयारी कर सकते हैं। साथ ही डिफेंस की बाकी भी हम सारी तैयारी करवाते हैं, air force, navy, NDA, CDS, Rajasthan police constable, Delhi police constable, RPF constable, और इन सब के लिए hostel facility girls and boys, 1 साल के, 2 साल के, 3 साल के बैचेज कॉलेज साथ में, ये भी आप हमारे साथ यहाँ कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको कोई भी जानकारी डिफेंस से संबंधित चाहिए तो कभी भी मुझे कॉल कर सकते हो। कैसी लगी मेरी दी हुई जानकारी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके मुझे भी बताइए कितना फायदा आपको इस चैनल से मिल रहा है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, thank you, धन्यवाद। RIM Defence Academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से RIM Defence Academy ऐप।